कार्तिक पूर्णिमा की पौरानिक कथा के नुसार तारकासुर नाम का एक असुर था जिसके तीन पुत्र थे तारकाक्ष, कमलाक्ष और विद्ध्युनमाली जब भगवान शिव के पुत्र भगवान कार्थिके ने तारगा सुर्कावद कर दिया तब उसके तीनों पुत्रों ने बदला लेने के लिए दिन रात कठिन तपस्या करना प्रारम कर दिया उनकी कठिन तपस्या से प्रसन होकर एक दिन श्री ब्रह्मा जी ने उन तीनों को वर्दान मांगने के लिए कहा तो उन्होंने अमर होने का वर्दान मांगा ब्रह्मा जी ये बात अच्छी तरह से जानते थे कि अगर उन्हें ये वर्दान दे दिया गया तो वे अपनी शक्तियों का केवल दुरूपयोग ही करेंगे और सभी को परिशान करेंगे इसलिए उन्होंने ये वर्दान देने से इनकार कर दिया श्री ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि तुम लोग इसकी जगा कोई अन्य वर्दान मांग लो तब तीनों कहने लगे कि फिर उनके नाम का एक नगर बसाया जाए और जब भी कोई उनका वद्ध करना चाहे तो सिर्फ एक तीर से तीनों का अंत एक साथ ही कर सके तब श्री ब्रह्मा जी ने तथास्तु कहकर उन्हें में वर्दान दे दिया वर्दान प्राप्त करने के बाद तारकासुर के पुत्रों ने तीनों लोकों पर अधिकार कर लिया और देवताओं पर अत्यजार करने लगे उनके अत्यजारों से परिशान होकर सभी देवतागन भगवान शिप की शरन में गए और उन तीनों का वद करने की प्रार्थ न की तब महादेव जी ने विश्व कर्मा जी से एक दिविरत का निर्मान करवाया और सभी देवताओं ने अपना अपना अंश उस दिविरत को प्रदान किया तब उस दिविरत पर सवार होकर भगवान शिव उन तीनों का वद करने निकल पड़ी देवताओं और राक्षसों के इपिज भयानक युद्ध चल रहा था युद्ध के दोरान जब तीनों राक्षस एक सीथ में आई और जब अभीजीत मुर्द हुआ उस समय भगवान शिव ने एक तीर से तीनों का वद कर दिया कहा जाता है कि तभी से भगवान शिव को त्रिपुरारी कहा जाने लगा उन तीनों के अत्यचारों से मुक्त होने की खुशी में देवताओं ने देव दिवाली मनाई दीप चला कर खुशिया मनाई इसी कारण से कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा और देव दिवाली के रूप में भी मनाय जाता है क्योंकि जिस दिन भगवान शिव ने त्रिपुर नाम के राक्षर स्कावद किया था आज के दिन अपने सभी कस्टों से मुक्ति पाने के लिए अगर ऐसा संभाव ना हो तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिला कर आपको इसनान करना चाहिए आज के दिन सत्य नारण भगवान की कथा का पाठ भी पढ़ना या सुनना चाहिए जो कि आपको हमारे चैनल पर अगली वीडियो में मिल जाएगा तुलसी जी के सारोवर में जल में जो दीव दान होता है वो श्यांकी पूजा के समें हुता है इस सिन पित्रों की आत्मा की शांती के लिए एकदिवु उनके नाम से भी प्रज्वलीद करें पीपल की वरिक्ष में सभी देवी-देवताउं का वास होता है तो वहाँ पर एक दीव जलाना इस दिन दान जरूर देना चाहिए दान में वस्त्र, भोजन, पूजन सामगरी और दीपक जैसी वस्त्वों का दान देना चाहिए गुड़ और काले तिल का दान देने से भी सुभागी की प्राक्ति होती है घर को और घर की खुशियों को किसी भी तरह की बुरी नजर से बच करना चाहिए शाम के समय जब शाम की पूजा कर ले तो इस जल का विस सरजन आपको अपने ही घर के किसी भी गमले में किसी भी पौधे में किसी भी क्यारी में कर देना चाहिए लेकिन तुल्सी जी में ये जल अर्पित नहीं करना चाहिए इस दिन करोध नहीं करना चाहिए पूर्णीमा का उपवास जो लोग भी रखते हैं उन्हें इस दिन नमक का सेवन करने से बजना चाहिए इस दिन खीर का भोग लगा कर उसी को परशाद रूप में खुद भी ग्रहन करना चाहिए खीर के लावा आप मौस्वी पल फलों का जूस या फिर ड्राइफ रूट्स वगरा भी ले सकते हैं और अगले तिन सुभा की पूजा करके आपको फिर नमक से बनाऊवा भूजन ग्रहन करना चाहिए आए सुनते हैं भगवान शिप को प्रसंद करने वाला भगवान शिप की कृपा प्रदान करने वाला शिप्र उत्रास्ट कम का पाठ अर्थात है भगवान की शान को मेरा प्रणाम ऐसे भगवान जो की निर्वान रूप है जो की महान ओम के दाता है जो संपुन ब्रह्मान में व्याप्थ हैं और जो अपने आप को धारं किये हुए हैं जिनके सामने गुण अबगुण का कोई महत्व नहीं जिनका कोई विकल्प नहीं जो निश्पक्ष है जिनका आकार आकाश के समान है जिसे मापा नहीं जा सकता उनकी मैं उपासना करता हूं निराकार मोंकार मूलं तुरियं गिराग्यान गोतित मीशं गिरीशं करालं महाकाल कालं क्रेपालं घुणागार संसार पारम नतोहं अर्थात जिनका कोई आकार नहीं जो ओं के मूल है जिनका कोई राज नहीं जो गिरी अर्थात परवतों के वासी है जो की सभी ग्यान शब्द से परे है जो की किलाश के स्वामी है जिनका रूप भयाव है है जो की काल के स्वामी है जो उदार एवन दयालू है जो गुणो का खजाना है जो पूरे संसार के परे हैं उनके सामने मैं नत्मस्तक हूं तुशाराद्री संकाश गौरं गंभीरं मनों भूत कोटी प्रभाश्री शरीरं इस पूरन मौली कलो लिनी चारुगंगा लसधाल बालेंदू कंठे भूजंगा अर्थात जो बर्व के समान शीतल है जिनका मुख सुन्दर है जो गौर रंके है जो गहन चिंतम में है जो सभी प्रारियों के मन में है जिनका वैभव अपार है जिनकी देह सुन्दर है जिनके मस्तक पर तेज है जिनकी जटाओं में लहलहाती गंदा है जि के कंट पर सर्व का वास है चलत कुंडलं भ्रसु नेत्रं विशालं प्रसन्ना ननम निल कंठं दयालं म्रिकाधीश चर्मां अंबरं मुंद मालं प्रियं शंकरं सर्व नाथं भजामी अर्थात जिनके कालों में बालिया है जिनके सुन्दर भौ हैं और बड़ी बड़ी आखे हैं जिनके चेहरे पर सुख का भाव है जिनके कंठ में विश्का वास है जो दयालू है जिनके बस्त शेर की खाल है जिनके गले में मुंड की माला है ऐसे प्रिशंकर को जो की पूरे स संसार के नाथ हैं उन्हें मैं पूझता हूँ प्रचंडम प्रकस्टम प्रगल्भं परेशं अखंडम अजंभानु कोटी प्रकाशं त्रहशूल निर्मू लनम्शूल पाणी भजेहं भवानी पतीभाव गम्यम अर्थार्थ जो भयंकर हैं जो परिपक्व सहसी हैं जो सेष्ट है अखंड हैं जो अजन्मे है । जो सहस्तर सूरी के समान प्रकाशपान है जिनके पास त्रिशूल है जिनका कोई exist境 नहीं है जिनमें किसी भी मूद का नाश करने की सकती है ऐसेặt्रशूलधारी dale नाभग सदासजनानंद दाता पुरारी जिदानंद संदोह मोहा पहारी प्रसीद प्रसीद प्रभुमन मथारी अर्थात जो काल से बंदे नहीं हैं जो कल्यार कारी हैं जो विनाशक भी हैं जो हमेशा अशिरवात प्रदान करते हैं और धर्म का साथ देते हैं जो अधर्मियों का नाश करते हैं जो चित्त का आनंद हैं जो जुनून है वो मुझसे सदा खुश रहें ऐसे भगवान जो काम अर्थात जो यधावत नहीं है ऐसे उमापती के चणों में कमल बंदना करता है ऐसे भगवान को पूरे लोग के नर्वनारी पूझते हैं जो सुख है शांती है जो सारी दुखों का नाश करते हैं और जो सभी जीवों में वास करते हैं ना जाना मियोगम जपम नेव पूजा न तो हम सदा सर्व दाशंभुतो भ्यम जराजन में दुखोग तातप्यमानम प्रभुपाहियापन नमामिश शंभू अर THात मैं कुछ नहीं जानता नयोग नध्यात ऐसे देव के सामने में विरा मस्तक पूपता है सभी सांसारिक कस्टों दुखों से डऱ््द से ऐसे देव मेरी रुक्षा करें मेरी बुढ़ापे की कस्टों से रक्षा करें मैं सदा ऐसे शिफ शंभू को प्रणाम करता हूं रुद्रास्ट कमिदम प्लोक्तम विप्रेण हर तोशे ये पठंती नरा भक्तिया तेशा शंभू प्रसीदती अर्थाथ इस रुद्रास्ट को जो सच्छे भाव से पड़ता है या सुनता है शंभू नात उसकी सुनते हैं और अपना आशिर्वाद प्रदान करते हैं यह थी आज की वीडियो